Hello everyone, welcome to GATE Academy. मेरा नाम जय कश्यप है और आज हम लोग आरआरबी का फॉर्म कैसे फिल करना चाहिए उस पर डिस्कस करेंगे, क्योंकि कई सारे स्टूडेंट की क्वेरी आ रहा था कि सर अपन आ, सर हमें फॉर्म फिल करने में कुछ दिक्कत आ रही है। तो हम लोग इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप एक फॉर्म फिल करके, है ना, पूरा जो भी डाउट था वो क्लियर करेंगे। तो सबसे पहले तो Rrb JE का फॉर्म फिल करने के लिए आपको जो रेलवे का ऑफिशियल रिक्रूटमेंट वेबसाइट है उस पर जाना होगा, जो कि है आरआरबी। इसको हम टाइप करेंगे RRB RRB apply dot government dot in. तो इस पे आप क्या करेंगे, अप, आ, क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपको इस तरीके का एक आरआरबी का जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो ओपन होगा, ये पेज ओपन होगा। इसमें दो चीज़ इंपॉर्टेंट है, एक तो है डाउनलोड फॉर्मेट्स। डाउनलोड फॉर्मेट्स का मतलब है कि आपका एस टी एस टी का सर्टिफिकेट कैसा होना चाहिए, ओबीसी सर्टिफिकेट कैसा होना चाहिए, वैसे डिफरेंट डिफरेंट सर्टिफिकेट का फॉर्मेट क्या होना चाहिए वो आपको यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हैं आप। और दूसरा तो अप्लाई सेक्शन है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। अप्लाई सेक्शन में जाएंगे तो आपको दो ऑप्शन दिखेंगे, create an account and already have an account, है ना, create an account and already have an account. तो आपको जाना है क्रिएट एन अकाउंट पे। तो क्रिएट एन अकाउंट पे आप क्लिक करेंगे तो आपको इस तरीके का पेज दिखेगा। इसमें लिखा हुआ है कि candidates who have already created an account for, मतलब कुछ डिफरेंट एग्जाम्स जैसे ALP, technician, sub inspector और कांस्टेबल, ये सब एग्जाम के लिए अगर आपने पहले से ही फॉर्म फिल कर लिया है या एग्जाम दे दिया है आरआरबी का, तो आपको अकाउंट क्रिएट करने का नीड नहीं है, है ना। आप, आप आ, क्या कर सकते हैं, आप अपने आ, जो आईडी और पासवर्ड आपने क्रिएट किया हुआ इससे पहले इन एग्जाम्स के लिए, है ना, उस उसके थ्रू आप क्या करेंगे, ऑलरेडी हैव एन अकाउंट में जाएंगे और लॉगिन करके फॉर्म फिल कर सकते हैं। लेकिन जिन्होंने आज तक आरआरबी का कोई एग्जाम दिया नहीं है या फिर अकाउंट क्रिएट किया नहीं है, उनको ओके पे क्लिक करके आगे फॉर्म अकाउंट क्रिएट करना पड़ेगा। तो हमें अकाउंट बनाना है तो हम ओके पे क्लिक करेंगे। तो ओके पे क्लिक करें। ओके पे क्लिक करने के बाद आपको इस तरीके का पेज ओपन होगा जिसमें आपको डिटेल्स जो है यहाँ पे सबमिट करने पड़ेंगे। तो सबसे पहले आपको क्रिएट एन अकाउंट करना है। तो यहाँ पे दिया है कंट्री ऑफ नेशनलिटी, मतलब आप कौन से कंट्री के हैं, सबसे पहले इसको आप फिल करेंगे। तो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिए जिस कंट्री के हैं, जैसे मैं इंडिया का हूँ तो मैंने इंडिया कर लिया। फिर उसके बाद आप आगे जाएंगे तो पर्सनल इन्फॉर्मेशन, और पर्सनल इन्फॉर्मेशन जो है वो टेंथ के मार्कशीट के ऊपर बेस्ड होगा। जैसे आपका जो नाम है वो टेंथ के मार्कशीट में जैसा नाम है वो आपको यहाँ पे इंटर करना पड़ेगा, है ना। तो जैसे कि हम फुल नेम फुल नेम अपना टाइप करेंगे। तो आपको हम स्टेप बाय स्टेप ये बताते जाएंगे कि कैसे फॉर्म फिल करना है। जैसे मैंने यहाँ पे अपना फुल नेम टाइप कर लिया, फिर उसका रिटाइप फुल नेम, फिर इसी नेम को रिटाइप करना है वापस से, ठीक है, तो रिटाइप हो गया फुल नेम। फिर उसके बाद दिया है have you change your name, इसका मतलब है कि क्या आपने कभी अपना नाम चेंज किया है, क्योंकि कुछ स्टूडेंट क्या कई बार अपना नाम चेंज कर लेते हैं, तो इसके लिए दिया है have you change your name. तो यहाँ पे अगर आपने नेम चेंज किया है तो यस पे क्लिक करेंगे तो आपको इस तरीके का दिखेगा। आपको I understand and agree को क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे ऑप्शन दिखेगा न्यू चेंज नेम, इसका मतलब है कि आपने जो नेम चेंज किया था वो आपको इंटर करना है यहाँ पे, और फिर उसको रिटाइप करना है न्यू चेंज, जो आपने जो नेम चेंज किया होगा उसको। और अगर आपने अपना नेम कभी चेंज नहीं किया है तो आप सिंपली नो पे क्लिक करेंगे। ठीक है, तो ये वाला तो पार्ट हो गया। फिर डेट ऑफ बर्थ, आपको यहाँ पे अपना date of birth date of birth enter करना है, वो भी कैसे, जैसे आपने टेंथ के मार्कशीट में जो आपका डेट ऑफ बर्थ होगा, तो फिर यहाँ पे आप जाएंगे तो आप यहाँ से डेट सेलेक्ट कर लेंगे, ईयर सेलेक्ट कर लेंगे, ईयर के बाद आप अपना मंथ सेलेक्ट कर लेंगे, फिर अपना डेट, तो यही हो गया डेट। फिर आपको retype date of birth, retype करना है तो कुछ नहीं करना है, आप यहाँ पे ऐसे करते जाएंगे तो ये आपका इंटर हो जाएगा, रिटाइप हो जाएगा डेट ऑफ बर्थ। तो ये भी हो गया। फिर सेलेक्ट जेंडर, आपको यहाँ पे जेंडर सेलेक्ट करना है, है ना, जैसे कि मेल हूँ तो मैंने मेल सेलेक्ट कर लिया, फिर इसको रीसेलेक्ट करना है जेंडर को, तो फिर आप इसको कर लीजिए। उसके बाद आप name of father, father's name, father's name कौन सा डालना है, जो आपके टेंथ क्लास के मार्कशीट में होगा वही फादर्स नेम आपको डालना है, है ना। सब कुछ आपको सही सही और बहुत ही केयरफुली इंटर करना पड़ेगा। हालांकि आप तीस तारीख के बाद करेक्शंस कर सकते हैं अपने फॉर्म पे। ठीक है, तो फादर का नेम फिर यहाँ पे री इंटर करना है जैसा कि आपने आपके टेंथ के मार्कशीट में होगा। ठीक है, उसके बाद मदर्स के नेम, आपका मदर्स का नेम क्या है वो आपको यहाँ पे इंटर करना पड़ेगा। फिर आप रिटाइप करेंगे मदर्स का नेम। ठीक है, तो फादर्स का नेम, मदर्स नेम दोनों हो गया। फिर आगे आधार वेरिफिकेशन, आधार वेरिफिकेशन का मतलब है आपको यहाँ पे दो चीज़ें दिख रहा होगा, you, verify using आधार और I do not have Aadhaar card. इसका मतलब है कि अगर आपके पास आधार कार्ड नहीं है, आधार कार्ड है तो अच्छी बात है, आप वेरीफाई यूजिंग आधार कर सकते हैं सीधा। आधार, आपके जो आधार कार्ड का नंबर है यहाँ पे वो इंटर करके फिर वेरीफाई, वेरीफाई यूजिंग आधार कर सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास आधार कार्ड नहीं है तो क्या करना है, तो फिर I do not have Aadhaar card पे क्लिक करेंगे तो आपको इस तरीके का दिखेगा। फिर उसमें भी आपको I do not have Aadhaar card पे क्लिक करना है तो आपको इस तरीके का ऑप्शंस दिखेगा, select a valid proof of ID. इसका मतलब है आपको यहाँ पे कुछ मल्टीपल ऑप्शंस दिखेंगे, जैसे driving licence, passport, PAN card, voter ID, employee ID, government, school, college, university, if still studying, ये सब जो है आपको यहाँ पे ऑप्शंस दे रहा है कि अगर आपके पास आधार कार्ड नहीं है तो इनमें से कोई चीज़ आपके पास है तो उसको आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। सेलेक्ट करने के बाद आपको डॉक्यूमेंट का नंबर भी यहाँ पे लिखना पड़ेगा। उसके बाद इशूइंग अथॉरिटी, मतलब किस अथॉरिटी ने आपको ये जो आईडी कार्ड है वो इशू किया है। फिर प्लेस ऑफ इशू, मतलब कहाँ पे ये इशू हुआ है, और डेट ऑफ इशूइंग, मतलब कि कब ये जो कौन से डेट पे आपका जो आईडी कार्ड है वो इशू हुआ है, वो आपको यहाँ पे फिल करना पड़ेगा।
ये तब की बात है जब आपके पास आधार कार्ड नहीं है, लेकिन अगर आपके पास आधार कार्ड है तो आप क्या करेंगे, आधार कार्ड है तो फिर आप सीधा यहाँ पे आधार कार्ड का नंबर डालेंगे और वेरीफाई यूजिंग आधार कर लेंगे। तो जैसे कि मेरे पास आधार कार्ड है तो मैं यहाँ पे आधार कार्ड डालता हूँ। जिनके पास आधार कार्ड है वो सीधा आधार कार्ड नंबर यहाँ पे फिल करेंगे, और जिनके पास नहीं है वो I do not have Aadhaar card पे क्लिक करके फिर वो अपना वहाँ से आईडी कार्ड सेलेक्ट कर लेंगे। तो please enter your Aadhaar card number, जैसे कि आधार कार्ड नंबर मैंने यहाँ पे क्लिक कर लिया है। तो आधार कार्ड नंबर क्लिक करने के सॉरी फिल करने के बाद अब उनको वेरीफाई यूजिंग आधार पे जाना है। तो यहाँ पे मेरा नाम जैसे कि ऑलरेडी यहाँ पे दिखा रहा है, my Aadhaar detail same as matriculation certificate marksheet, ये सब आपको यहाँ पे दिखा रहा होगा। नाम, date of birth, gender, details as per Aadhaar, enter full name as per Aadhaar. अगर आपका आधार कार्ड का डिटेल और आपके टेंथ मार्कशीट का डिटेल अगर सेम है तो आप direct my Aadhaar details are same as per matriculation certificate marksheet में क्लिक कर सकते हैं। तो यहाँ पे डिटेल्स एज पर आधार में ऑलरेडी वो यहाँ पे ले लेगा। अगर आपका डिटेल्स सेम नहीं है तो आप इस क्लिक नहीं करिएगा और यहाँ पे आप अपना जो भी नाम है आधार पे वो लिख सकते हैं, डेट ऑफ बर्थ क्या है और देखना है। जैसे कि मेरा अगर जैसे कि मैच हो नहीं रहा है तो मैं यहाँ पे अपना नाम लिखूँगा, फुल नेम जो मेरे आधार कार्ड में आधार कार्ड में है वो मैं लिखूँगा, फिर डेट ऑफ बर्थ जो मेरे आधार कार्ड में दिया हुआ है, फिर जेंडर सेलेक्ट करूँगा मैं, ये हो गया मेरा। ठीक है, तो मेरा आधार वेरिफिकेशन हो चुका है, योर आधार वेरीफाइड सक्सेसफुली। तो मेरा आधार वेरिफिकेशन हो चुका है। फिर मुझे यहाँ पे कॉन्टैक्ट डिटेल्स देने हैं, जैसे कि मेरा ईमेल एड्रेस और मेरा मोबाइल एड्रेस, इसको भी मुझे जनरेट करना पड़ेगा ओटीपी से और सबमिट करना पड़ेगा। तो मैं ईमेल एड्रेस यहाँ पे अपना सबमिट करता हूँ। तो जैसे जैसे मैं कर रहा हूँ वैसे ही आपको भी अपना यहाँ पे ईमेल एड्रेस डालना है। ध्यान रहे कि ये ईमेल, उसके बाद generate email OTP, generate email OTP पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपके ईमेल पे आपका जो भी ईमेल होगा उस पे आएगा एक ओटीपी आएगा। उस ओटीपी को आपको यहाँ पे, इस ओटीपी को आपको यहाँ पे आ, क्लिक करना है। वो ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को आपको यहाँ पे क्लिक करना है। कि मेरा ईमेल एड्रेस था उसमें ओटीपी आया, तो उस ओटीपी को मैंने यहाँ पे सबमिट कर दिया। फिर इसके बाद मोबाइल नंबर, मेरा जो मोबाइल नंबर है वो उसको आपको डालना है, आपका जो भी मोबाइल नंबर रहेगा। और इस बात का केयर करना कि मोबाइल नंबर आगे फ्यूचर में भी एक्टिव रहे। फिर आपको जनरेट मोबाइल ओटीपी पे क्लिक करना है, तो आपके मोबाइल पे एक ओटीपी आएगा आरआरबी के ओर से। है हो सकता है कि ओटीपी थोड़ा लेट भी आ जाए, क्योंकि अभी आरआरबी का जो वेबसाइट है उसमें ज़्यादा लोग फॉर्म भर रहे हैं। तो जैसे ही आपको ओटीपी आता है, आपको यहाँ पे उस ओटीपी को सबमिट करना है। जैसे कि मेरा आ गया है तो मैं यहाँ पे उस चीज़ को यहाँ पे सबमिट कर देता हूँ। तो आपका हो गया। यहाँ पे आपका मोबाइल ओटीपी भी आ गया है मेरा, ईमेल ओटीपी भी आ गया है मेरा। तो इसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप है वो है क्रिएट योर पासवर्ड। मतलब आपका पासवर्ड आपको क्रिएट करना है और वो पासवर्ड आपको हमेशा याद रखना है, क्योंकि आगे फ्यूचर में आपको आरआरबी के वेबसाइट में लॉगिन करने के लिए वो जो पासवर्ड है आपको यूज़ होने वाला है, है ना। लॉगिन करने के लिए आपका मोबाइल नंबर या ईमेल एड्रेस और पासवर्ड। ठीक है, तो ये हो गया। फिर क्रिएट योर पासवर्ड, तो password should be combination of capital letter, small letter, special characters and numbers. इसका मतलब है आपके पासवर्ड में एक तो कैपिटल लेटर भी होना चाहिए, स्मॉल लेटर भी होना चाहिए, स्पेशल कैरेक्टर भी होना चाहिए एंड नंबर्स भी होने चाहिए। तो मैं यहाँ पे जैसे तो पासवर्ड आपको क्रिएट करना है तो क्रिएट करते हैं। तो सबसे पहले एक लेटर जो है कैपिटल में होगा, फिर उसके बाद आपको स्मॉल लेटर भी डालना है, उसके बाद फिर स्पेशल कैरेक्टर जैसे एस द रेट हैज़ हो गया तो एस द रेट लिख देते हैं। फिर आपका नंबर, जो नंबर होगा वो भी आपको यहाँ पे पासवर्ड बनाने में यूज़ करना है। फिर उसको कंफर्म पासवर्ड में आप जाएंगे, वापस से आपको पासवर्ड कंफर्म करना है। ठीक है, तो आपका जो पासवर्ड है और कंफर्म पासवर्ड दोनों सेम होना चाहिए, नहीं तो फिर वो आगे नहीं जाएगा प्रोसेस। फिर आपका कैप्चा कोड आएगा, इंटर कैप्चा कोड, तो आपको यहाँ पे कैप्चा को एंटर करना है। जैसे यहाँ पे 5762 है, आपको कैप्चा कोड एंटर करना है। फिर preview and create an account पे आपको क्लिक करना है। एक बार उससे पहले आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं जो भी आपने डिटेल्स डाला है वो सही है कि नहीं है, है ना, क्योंकि करेक्शंस जो है 30 तारीख के बाद ही विंडो खुलेगा करेक्शन का। तो उससे पहले आप अगर चेक कर लीजिए कौन नेशनलिटी, आपका नेम, आपके फादर्स का name, date of birth, gender, mothers का नेम, है ना, आधार वेरिफिकेशन का सब ओके है, सब कंफर्म है। तो preview and create an account पे आपको क्लिक करना है। तो इस तरीके से आपको यहाँ पे दिखेगा एक पेज ओपन होगा, अकाउंट डिटेल्स जो भी है, जिसमें आपका दिखेगा कि आप कंट्री कहाँ का है, आपका नाम क्या है, डेट ऑफ बर्थ क्या है, जेंडर क्या है, फादर्स नेम, मदर्स नेम, फिर email address, mobile number, full name, Aadhaar card के अकॉर्डिंग, डेट ऑफ बर्थ, ये सब आपको यहाँ पे दिखेगा। आपको I have rechecked the above details and found correct पे क्लिक करना है, है ना। अगर आप चाहे एडिट कर सकते हैं, अगर आपको लगता है कि नहीं मैंने नाम अपना गलत डाल दिया है या डेट ऑफ बर्थ या कुछ भी चीज़ आपने गलत डाला है तो आप एडिट भी कर सकते हैं, एडिट का ऑप्शन भी है। अगर आपको लगता है कि सब कुछ सही है तो आप क्रिएट एन अकाउंट पे क्लिक कर देंगे। तो क्रिएट एन अकाउंट में क्लिक करेंगे तो आपको इस तरह के आएगा कि details filled on the create an account form including email address and mobile number cannot be modified at any stage of recruitment process. Once account is created, do you want to be proceed? मतलब बोल रहा है कि आपका ईमेल एड्रेस और आपका मोबाइल नंबर चेंज आप नहीं कर सकते, इसलिए अगर आपको अगर प्रोसेस प्रोसीड कर दिया मतलब कि आप दोबारा उसे चेंज नहीं कर सकते, इसलिए आप एक बार एडिट करने का ऑप्शन आपको दिया हुआ है। हाँ, तो यहाँ पे मैं प्रोसीड भी कर देता हूँ क्योंकि मेरा मोबाइल नंबर और ईमेल एड्रेस सही है। तो फिर यहाँ पे आपको साइन करने का ऑप्शन दिखेगा, साइन करने का ऑप्शन दिखेगा जिसमें आपको अपना मोबाइल नंबर या ईमेल एड्रेस या फिर पासवर्ड डालना है जो कि अभी हमने क्रिएट किया था, है ना। तो मैं यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर मोबाइल नंबर डालता हूँ क्योंकि मोबाइल नंबर मुझे आगे भी यूज़ होना है। फिर जो पासवर्ड आपने जो पासवर्ड वहाँ पे बनाया होगा, अभी हमने बनाया था, वो पासवर्ड आपको डालना है। इसलिए पासवर्ड और आपका जो मोबाइल नंबर है वो आपको हमेशा यूज़ करना है फ्यूचर पे भी। आरआरबी के जो एग्ज़ाम्स हैं उसमें आपको फॉर्म डाउनलोड करना हो कुछ में, वो मोबाइल नंबर और पासवर्ड यूज़ होने वाला है। फिर यहाँ पे आपको कैप्चा है तो आपको कैप्चा कैप्चा भी फिल करना है, वन फाइव, ठीक है। तो आपने कैप्चा क्लिक कर दिया। अगर आप पासवर्ड भूल गए हैं तो फॉरगॉट पासवर्ड का भी ऑप्शन है, बट आप पासवर्ड मत भूलिएगा, उसको हमेशा मोबाइल कहीं पे सेव करके रख लीजिएगा। फिर जैसे कि मैं अब यहाँ से लॉगिन करता हूँ, मेरा क्रिएट एन अकाउंट हो चुका है। अब मुझे लॉगिन करना है तो मैं लॉगिन करूँगा। तो लॉगिन करने के बाद मुझे इस तरीके का इंटरफेस इंटरफेस जो है ओपन होगा, इस तरीके का पेज मुझे दिखेगा, ठीक है। इस तरीके का पेज मुझे दिखेगा। क्या है, जनरल इंस्ट्रक्शंस है, ऑनलाइन एप्लीकेशन है, एप्लीकेशन हिस्ट्री है। तो मैंने तो अभी फॉर्म भरा नहीं तो एप्लीकेशन हिस्ट्री में कुछ दिखेगा नहीं, तो मुझे ऑनलाइन एप्लीकेशन पे क्लिक करना है। किस पे करना है, ऑनलाइन एप्लीकेशन पे। तो मैं ऑनलाइन एप्लीकेशन पे क्लिक करूँगा तो मुझे यहाँ पे कुछ वैकेंसीज दिखेंगे, जैसे कि ये दिखेगा पैरामेडिकल का दिख रहा है, उसके नीचे मुझे जूनियर इंजीनियरिंग डिपोर्ट मटेरियल, ये जो जेई का अभी वैकेंसी है वो दिख रहा है। मुझे इससे काम है, मैं इसको फिल करूँगा क्योंकि मुझे junior engineer RRB JE junior engineering के पोस्ट के लिए अप्लाई करना है। तो फिर मैं इसमें जाऊँगा, ये नोटिफिकेशन मुझे दिख रहा है यहाँ पे, यहाँ पे दो दिख रहा है, मुझे सेकंड नंबर पे जाना है। तो मैं क्या करूँगा, सेलेक्ट, उसमें क्या करना है, select the RRB for which you wish to apply. मतलब आप एक आरआरबी सेलेक्ट करेंगे, जैसे यहाँ पे बहुत सारे आरआरबी आपको दिख रहे होंगे, आप जिस भी आरआरबी के अप्लाई करना चाहते हैं उसको आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे कुछ सेलेक्ट करता हूँ, आप भी कुछ सेलेक्ट कर सकते हैं जिस आरआरबी के आप अप्लाई करना चाहते हैं, जिस जोन के लिए, जिस जोन के लिए, वो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। मैंने एक सेलेक्ट कर लिया। फिर उसके बाद आपको I am not currently debarred by any R R B R R C, तो इस पर आपको क्लिक करना है। ये आप क्लिक कर लिए, आर आर बी सेलेक्ट करेंगे पहले, फिर क्लिक कर लिए, उसके बाद आपको नेक्स्ट पे जाना है। तो नेक्स्ट पे जाएंगे तो फिर इस तरीके का आपको एक पेज ओपन होगा जहाँ पे लिखेगा account is verified with Aadhaar card, क्योंकि ये हमने पहले स्टेप पे अकाउंट जब क्रिएट किया था तो कर लिया था। तो यहाँ पे आपको एक चीज़ ध्यान देना है, कुछ चीज़ें आपको यहाँ पे एडिट भी करना है, जैसे कि करेंट नेशनलिटी ये तो ठीक है, फुल नेम वगैरह भी ठीक है। जैसे मैरिटल स्टेटस, आपको यहाँ पे मैरिटल स्टेटस सेलेक्ट करना है, मैरिड हो तो मैरिड, अनमैरिड हो तो अनमैरिड। फिर उसके बाद आपका रिलीजन, आप कौन से रिलीजन से हो वो आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। फिर उसके बाद आपका मदर टंग कौन सा है, मातृभाषा आपकी कौन सी है वो भी आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है, जैसे उर्दू, तेलुगु, तमिल, सिंधी, जो भी आपकी मातृभाषा है वो आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। फिर आगे आएंगे choice of language of examination, मतलब आप एग्जाम कौन से लैंग्वेज से देना चाहते हो, उसमें कुछ ऑप्शंस आपको दिख रहे होंगे, हिंदी, इंग्लिश, उर्दू, सब कुछ। तो आपको जिस लैंग्वेज से एग्जाम देना है उस लैंग्वेज को आप सेलेक्ट कर लेंगे। फिर यहाँ पे परमानेंट फिजिकल मार्क और आइडेंटिफिकेशन, जैसे कि अगर आपके बॉडी में कोई कट है, है ना, कोई मोल है या कुछ ऐसा चीज़ है जो विजिबल मार्क है, तो आप यहाँ पे इसको डिटेल प्रोवाइड कर सकते हैं। अदरवाइज़ आप यहाँ पे नो मार्क लिख के आगे बढ़ सकते हैं, है ना। Permanent visible mark of identification two भी दिया हुआ है। अगर आपके पास ऐसा कोई, आपके बॉडी में ऐसा कोई विजिबल मार्क है तो आप उसमें डिटेल्स प्रोवाइड कर सकते हैं, अदरवाइज़ यहाँ पे नो, नो मार्क करके आप आगे बढ़ जाइए, नो मार्क करके आप आगे बढ़ सकते हैं। तो जैसे कि मैंने नहीं तो मैंने नो मार्क लिख दिया। फिर आगे आप जाएंगे तो कम्युनिटी डिटेल्स, आप कौन से कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं वो आपको यहाँ पे फिल करना है। जैसे अनरिजर्व्ड है, एस टी है, एस सी है, O B C, E W S, आप कौन से कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपको वो फिल करना है। और जैसे मैं अनरिजर्व हूँ तो अनरिजर्व फिल कर दूंगा। और अगर आप एस टी, एस सी या फिर एस सी से हैं तो आपको इस तरीके का एक पेज दिखेगा, इसको आपको अंडरस्टैंड करना है। फिर आपको क्या दिखेगा यहाँ पे, अगर आप, अगर मैं रिजर्व्ड कैटेगरी से हूँ तो name of the caste, caste जो होता है वो आपके कास्ट सर्टिफिकेट में मेंशन किया रहता है कि आप इस कास्ट से बिलोंग करते हैं, तो वो कास्ट का नेम यहाँ पे आपको लिखना है। फिर उसके बाद सर्टिफिकेट नंबर, आपका जो कास्ट सर्टिफिकेट नंबर है वो आपको लिखना है। फिर इशूइंग अथॉरिटी, किसने आपको वो इशू किया था उस अथॉरिटी का नाम यहाँ पे लिखना है। यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस हैं, उन्हीं में से आपको किसने ये इशू किया है वो आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। फिर उसके बाद आएगा डेट ऑफ इशू, मतलब किस डेट में आपका जो कास्ट सर्टिफिकेट है वो इशू हुआ है, वो डेट आपको आपके सर्टिफिकेट में मेंशन रहता है, वो आपको यहाँ से डेट ऑफ इशू जो है उस डेट को यहाँ पे आपको सेलेक्ट सबमिट करना है। फिर do you wish to avail free rail travel pass for the exam, तो इसमें आपको येस और नो का दो ऑप्शंस है, जैसा आपको ठीक लगता है वो आपको येस और नो पे करना है कि आपको ट्रेवल पास चाहिए नहीं चाहिए, ठीक है। ये तब की बात है जब आप रिजर्व्ड कैटेगरी से बिलोंग करते हो, लाइक एस सी, और मगर मैं एस टी में करता हूँ तो एसटी में भी सेम ऑप्शंस आ रहे हैं। एसटी में भी आपको नेम ऑफ द ट्राइब है ना, नेम ऑफ मतलब आप कौन से ट्राइब से हो वो आपको यहाँ पे लिखना है। फिर सर्टिफिकेट नंबर आप क्या है वो आपको लिखना है। फिर इशूइंग अथॉरिटी कौन सी, यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस दे रहे हैं, उनमें से एक आपको सेलेक्ट करना है जिसने आपको इशू किया होगा। फिर डेट ऑफ इशू, किस डेट पे आपको इशू हुआ था वो सर्टिफिकेट नंबर, और अगर आप रेलवे रेलवे ट्रेवल पास चाहते हैं तो वो फिर इसमें आपको सेलेक्ट येस और नो करना है, ठीक है। तो ये तो हो गया हम लोग अनरिजर्व्ड। ओबीसी करते हैं, अगर आप ओबीसी करते हैं तो ओबीसी अदर बैकवर्ड क्लास करते हैं तो do you come under OBC creamy layer, creamy layer में हो तो यस, नहीं हो तो नो करना है आपको, ठीक है। तो अगर आप इससे हो गया ईडब्ल्यूएस से हैं तो फिर ईडब्ल्यूएस का भी यहाँ पे आपको ऐसा ऑप्शन देगा, सर्टिफिकेट नंबर, ईडब्ल्यूएस मतलब इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन, आपको सर्टिफिकेट नंबर जो है वो आप इस लिखना है। फिर इशूइंग अथॉरिटी किसने आपको इशू किया है, बहुत सारे ऑप्शंस दे रहे हैं, मल्टीपल ऑप्शंस में से कोई एक आपको सेलेक्ट करना है जिसने आपको इशू किया होगा। फिर डेट ऑफ इशू मतलब किस डेट में आपका इशू हुआ है वो सर्टिफिकेट, ये आपको यहाँ पे लिखना होगा, है ना, यहाँ से आप सबमिट कर सकते हैं इस तरीके से, ठीक है। तो जैसे कि डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरी के लिए डिफरेंट डिफरेंट यहाँ पे दिया हुआ है सब कुछ, वैसे आपको उस हिसाब से फॉर्म फिल करना है। लेकिन एक चीज़ याद रखना, जैसे ही आप कोई भी अनरिजर्व्ड को छोड़ के कोई भी अगर आप, कोई भी कास्ट पे जा रहे हैं, जैसे S C, S T, O B C, E W S, तो आपके पास सर्टिफिकेट होना ज़रूरी है, अदरवाइज़ फिर आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा, है ना। तो सर्टिफिकेट हो तभी आप S T, S C, O B C, E W S में सेलेक्ट करके फिर उसके अकॉर्डिंग आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। जैसे कि मैं अनरिजर्व से हूँ तो अनरिजर्व में फिल करूँगा, अनरिजर्व में फिल करेंगे तो फिर आपको कुछ सेलेक्ट नहीं करना है क्योंकि उसमें कास्ट सर्टिफिकेट नहीं बनता, ठीक है। उसके बाद फिर आपको यहाँ पे पोस्टल एड्रेस डिटेल्स डालना है, जैसे प्रेजेंट एड्रेस, आप कौन से स्टेट से हो, आपका डिस्ट्रिक्ट कौन सा है, फिर आपको यहाँ पे एड्रेस लिखना है, फिर विलेज टाउन लिखना है, फिर पिन कोड लिखना है। फिर अगर आपका परमानेंट एड्रेस और प्रेजेंट एड्रेस सेम है तो आप इसको क्लिक कर देंगे तो फिर आपका क्या हो जाएगा, एड्रेस सेम हो जाएगा। तो आपको स्टेट आपको सेलेक्ट करना है, जैसे मैं छत्तीसगढ़ से हूँ छत्तीसगढ़ सेलेक्ट कर लूँगा। डिस्ट्रिक्ट आपका कौन सा है तो आप डिस्ट्रिक्ट यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद फिर एड्रेस, जो एड्रेस आपका है वो एड्रेस आप सेलेक्ट कर सकते हैं। जो एड्रेस जहाँ पे आप रहते हैं वो एड्रेस आपको यहाँ पे डालना है। फिर विलेज टाउन सिटी, मतलब आप विलेज टाउन सिटी आप जहाँ पे रहते हैं वो टाउन का नाम वो आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। फिर पिन कोड, जो पिन कोड वहाँ का होगा वो आपको यहाँ पे एंटर करना है। और अगर आपका परमानेंट एड्रेस और प्रेजेंट एड्रेस सेम है तो आप इसको टिक कर सकते हैं, तो आपका दोनों एड्रेस जो है सेम हो जाएगा। अदरवाइज अगर आपका परमानेंट एड्रेस कुछ और है और आपका प्रेजेंट एड्रेस कुछ और है तो भी आप उसको यहाँ पे टिक नहीं करेंगे, उसको आपको फिल करना पड़ेगा। अब यहाँ पे एक बार आप चेक कर लीजिए वापस से कि आपने क्या-क्या फिल किया है, वो सही है कि नहीं है। ये सब तो आपने पहले ही ये कर लिया था, Marital status, religion, mother tongue, choice of language of examination और ये परमानेंट फिजिकल मार्क, फिर आपका कम्युनिटी कौन सा है, आप कौन से कैटेगरी से है वो, और फिर एड्रेस। इतना करने के बाद आपको क्या करना है, सेव कर देना है। सेव करेंगे, सेव करने के बाद फिर आपको नेक्स्ट में जाना है। अब नेक्स्ट में जाएंगे तो कुछ और डिटेल्स भी आपको देने पड़ेंगे, जैसे कि category details, ex serviceman details, like कि अगर आप are you an ex serviceman, ex serviceman की अगर आप एक्स सर्विसमैन हैं तो यहाँ पे अगर आप नहीं हैं तो नो पे क्लिक करेंगे, लेकिन अगर आप हैं तो आपको येस पे क्लिक करना पड़ेगा। येस पे क्लिक करेंगे तो आपको कुछ इस तरीके का डिटेल आपको भरना पड़ेगा, जैसे डिफेंस सर्विसेज, मतलब आप कौन से डिफेंस में थे, आर्मी में थे, नेवी में थे, आल फोर्स में थे, एयरफोर्स में थे, तो ये सब डिटेल आपको यहाँ पे डालना रहेगा। फिर कौन सा रैंक था आपका, फिर date of, date of अटलेशन के मतलब कि आपका डेट ऑफ ज्वाइनिंग क्या था, फिर are you still in defence service, क्या आप अभी फिर से आ, मतलब स्टिल आप क्या है आ, इसमें डिफेंस में सर्विस कर रहे हैं, येस और नो, अगर नहीं कर रहे हैं तो नहीं, येस कर रहे हैं तो येस। फिर लेंथ ऑफ सर्विस, आपके सर्विस का लेंथ क्या है वो यहाँ पे है। फिर उसके बाद यहाँ पे आपको, अच्छा इसको हम पहले कर लेते हैं, जैसे एक्स सर्विसमैन डिटेल्स, ये डिटेल्स आपको डालना पड़ेगा अगर आप येस पे क्लिक करते हैं तो। और जैसे कि यहाँ पे नो है तो नो पे क्लिक कर देंगे, आपको कुछ भी डिटेल्स देना नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं, person with benchmark disability details, P W B D का डिटेल्स आपको देना रहेगा, जैसे कि are you a person with benchmark disability, अगर इसमें सेलेक्ट करना है, अगर आप नहीं हैं तो नो कर सकते हैं, अगर येस है तो आप येस करेंगे तो फिर कुछ डिटेल्स आपको देने पड़ेंगे, जैसे कि डिसेबिलिटी कैटेगरी कौन सी है आपकी, यहाँ पे मल्टीपल ऑप्शंस दिख रहे हैं, उनमें से कौन सी डिसेबिलिटी कैटेगरी है आपको वो सेलेक्ट करना है। फिर सब डिसेबिलिटी कैटेगरी कौन कौन सा आपको सब डिसेबिलिटी कैटेगरी है वो आपको सेलेक्ट करना है। फिर परसेंटेज ऑफ डिसेबिलिटी आपको यहाँ पे लिखना पड़ेगा। फिर नेचर ऑफ डिसेबिलिटी परमानेंट है टेम्पररी है वो आपको यहाँ पे लिखना पड़ेगा। फिर P W B D certificate number, जो सर्टिफिकेट आपको बना होगा उस सर्टिफिकेट डिटेल, उस सर्टिफिकेट नंबर आपको यहाँ पे इंटर करना है। फिर P W B D certificate issue date, मतलब कौन से डेट पे आपको ये जो सर्टिफिकेट इशू हुआ था वो आपको यहाँ पे इंटर करना पड़ेगा, ठीक है। ये तब की बात है जब आप are you a person with benchmark disability में यस करेंगे, अगर आप ऐसे कुछ डिसेबिलिटी है आपको तो यस करके आप फिर ये सारे डिटेल्स आपको फिल करने पड़ेंगे। अगर आप नहीं हैं तो नो पे डायरेक्ट क्लिक कर दीजिए, फिर आपको कुछ डिटेल्स यहाँ पे भरना नहीं पड़ेगा। फिर आगे आता है economically backward class E B C details, are you an E B C certificate holder, अगर आप E B C certificate holder हैं तो येस पे क्लिक करेंगे, येस पे क्लिक करेंगे।
अब ये क्या होता है, ई बी सी होल्डर क्या होता है, मतलब कि economically backward class candidates are those whose annually family income is less than rupees fifty thousand और होल्डर्स ऑफ बीपीएल कार्ड, मतलब जिनका एनुअली इनकम पचास हज़ार से कम है और जिनके पास बीपीएल कार्ड है इशूड बाय सेंट्रल गवर्नमेंट, ठीक है। तो वो क्या करेंगे, इस E W C certificate holder वाले इसको I understand and I agree पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको कुछ ऑप्शन दिखेंगे, do you wish to avail free concession, इस पे यस और नो आपके ऑप्शंस हैं। फिर उसके बाद डिटेल्स ऑफ सर्विंग रेलवे, अच्छा ये आगे का है, ये कब है, E W C, E B C certificate holder के लिए है। अगर आप नो हैं, मतलब इकोनॉमिकली बैकवर्ड क्लास में नहीं आते हैं, तो आप नो पे क्लिक करेंगे, फिर कुछ डिटेल्स भरना नहीं पड़ेगा। फिर आगे जाएंगे तो details of serving railway applicant, are you an employee of Indian railway, मतलब कि अगर आप अभी रेलवे के एम्प्लॉय हैं और नहीं हैं, अगर हैं यस है तो यस पे क्लिक करेंगे तो आपको डिटेल्स देना पड़ेगा। जैसे have you applied for NOC from the controlling officer, मतलब क्या आपने एनओसी अप्लाई कर दिया है, यस और नो जो भी है आप क्लिक करेंगे। फिर सेलेक्ट कैटेगरी, आप कौन से, आ, कौन से कैटेगरी से जॉब करते हैं, ग्रुप सी, ग्रुप डी या फिर जो भी ऑप्शन दिया हुआ है उसमें से उसको सेलेक्ट करना पड़ेगा। फिर प्लेस ऑफ वर्किंग, आप कहाँ पे वर्क करते हैं, कौन, कौन से प्लेस पे वर्किंग करते हैं। फिर जोन पी यू यूनिट, मतलब कौन से जोन पे आप यहाँ पे वर्क करते हैं, बहुत सारे ऑप्शन हैं आपके, इसको आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा, ठीक है। और अगर आप इंडियन रेलवे भी वर्क नहीं कर रहे हैं, सर्विस नहीं कर रहे हैं, तो डायरेक्टली नो पे क्लिक कर दीजिए, कुछ भी डिटेल आपको फिल करना नहीं पड़ेगा। फिर current employment details excluding railway employees, ठीक है। Name of the current department organisation, मतलब अगर आपके पास किसी ऑर्गेनाइजेशन डिपार्टमेंट से आप जुड़े हुए हैं तो उनमें से आप central government, state government, PSU, ये सब आप ऑप्शंस आपको दिख रहा है। अगर आप सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट या फिर पीएसयू में काम करते हैं तो आप इसको क्लिक कर सकते हैं, अदरवाइज नॉट एप्लीकेबल में क्लिक कर देंगे अगर किन्हीं में से वर्क नहीं करते हैं तो, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप होगा bank details for refund of fee, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आपको bank account number, IFSC code देना रहेगा, क्योंकि आरआरबी का सीबीटी वन एग्जाम होने के बाद जो फीस आपसे लिया गया है उसमें से कुछ वापस हो जाता है। जैसे जनरल कैटेगरी का 500 है तो उसमें से 400 वापस हो जाएगा, और रिजर्व कैटेगरी का 250 है तो उसमें से ढाई सौ, ढाई, ढाई सौ रुपये जो है वापस हो जाता है। उसके लिए आपको bank account number, IFSC code आपको यहाँ पे देना रहता है। तो जैसे कि name of account holder, name of account holder में मैं अपना नाम लिखूंगा, जो भी नाम रहेगा आपका अकाउंट नंबर का वो आपको लिखना रहेगा, वो आप यहाँ पे सबमिट करेंगे। फिर उसके बाद अकाउंट नंबर का अकाउंट नंबर कि आपने सही अकाउंट नंबर यहाँ पे डाला है कि नहीं डाला है। तो आप अकाउंट नंबर जब भी डालेंगे तो बहुत ही केयरफुली अकाउंट नंबर डालिएगा, क्योंकि इसी अकाउंट पे आपका जो रिफंड है आने वाला है, ठीक है। तो उसके बाद फिर क्या करना है, आपको आईएफएससी कोड डालना है कि आपका आईएफएससी कोड क्या है। तो आईएफएससी कोड और अकाउंट नंबर जो है वो आपके बैंक पासबुक में दिए रहता है, तो आप वहाँ से आईएफएससी कोड आपको वहाँ से मिल जाएगा।
ठीक है, तो आपने जैसे I F C code डाला यहाँ पे, उसके बाद आपको आपका नेम ऑफ बैंक और आपका बैंक एड्रेस यहाँ पे शो करेगा। ठीक है, बैंक एड्रेस अगर आपको शो करता है उसके बाद फिर आप सेव और नेक्स्ट पे जा सकते हैं। तो क्या करना है, उस पर नेम ऑफ अकाउंट होल्डर मतलब जिसका भी बैंक अकाउंट नंबर है वो आपको लिखना है, फिर अकाउंट नंबर डालना है, फिर कंफर्म अकाउंट नंबर डालना है, फिर I F C code डालना है। I F C code डालने के बाद आपको कंफर्म पे क्लिक करना है, कंफर्म पे क्लिक करेंगे उसके आगे फिर आपको सेव के क्लिक करना है, अदर डिटेल्स सेव्ड सक्सेसफुली। फिर उसके बाद आगे अगर जैसे ये सेव हो जाता है उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करना है, नेक्स्ट पे जाना है। अब यहाँ पे, अब यहाँ पे कुछ चीज़ें हैं आपको जो ऐड करना रहेगा, जैसे इसेंशियल क्वालिफिकेशन है ना, add your qualification, select the qualification below and click add button. तो सबसे पहले तो मैट्रिकुलेशन एस एल एस सी, इसका मतलब टेंथ का आपको सेलेक्ट करना है, यहाँ पे दिया हुआ है टेंथ का सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट स्टेट मतलब आप कौन से स्टेट से पास आउट हो, है ना, आपका टेंथ कौन से स्टेट से हुआ है वो आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। जैसे मैं छत्तीसगढ़ से हूँ, छत्तीसगढ़ सेलेक्ट कर दिया। डिस्ट्रिक्ट, आप कौन से डिस्ट्रिक्ट से पास आउट हैं वो आपको सेलेक्ट करना है। फिर बोर्ड, आपका बोर्ड कौन सा था, है ना, जो भी बोर्ड रहेगा आपका वो आपको यहाँ पे लिखना रहेगा। फिर इसके बाद डेट ऑफ पासिंग, आप कौन से डेट पे पास हुए थे वो आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है कि आप कौन से डेट पे पास हुए थे। रोल नंबर, आपका रोल नंबर जो है वो आपको यहाँ पे लिखना है। इतना करने के बाद आपको ये सब करने के बाद टेंथ का जो था, टेंथ का आप यहाँ पे फिल करें अपना डेटा। फिर आपको यहाँ पे ऐड पे क्लिक करना है ताकि आप आगे आपका मेट्रिकुलेशन हो चुका है। तो फिर अब आगे का डेट यहाँ पे add your qualification, select the qualification below and click button. जैसे आपने इसका तो हो गया, आपका मेट्रिकुलेशन का हो गया है, है ना, तो आप यहाँ से एडिट भी कर सकते हैं, आप चाहे तो यहाँ से एडिट भी कर सकते हैं। तो हमने कर लिया है, तो अपन को क्या करना है, अपडेट हो चुका है हमारा, हमको बस ऐड पे क्लिक करना है। ऐड पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हम लोग को दिखेगा, फिर से अपन को क्या ऑप्शंस दिए रहेगा, ऐड करना है 3 years diploma in engineering, bachelor of science and degree in engineering. मतलब आप में से इनमें से कौन सा टेंथ के बाद, टेंथ के बाद का ऑप्शन दे रहा है यहाँ पे। तो टेंथ के बाद का ऑप्शन में आप जो भी जैसा भी आपने किया होगा, जैसे आपने डिप्लोमा किया हो या बैचलर ऑफ साइंस किया हो या तो फिर डिग्री इन इंजीनियरिंग किया हो, तो आप इनमें से किसी एक को सेलेक्ट कर सकते हैं। इनमें से किसी एक को सेलेक्ट करने के बाद आपको डिसिप्लिन सेलेक्ट करना है कि आपने कौन से डिसिप्लिन से ये फिर, ये जो है डिग्री इन इंजीनियरिंग किया है, मतलब इंजीनियरिंग किया है। तो यहाँ पर मैं सिविल का हूँ तो सिविल से कर लेता हूँ। फिर सब स्ट्रीम अगर आपका है तो आप सब स्ट्रीम यहाँ लिख सकते हैं। स्टेट, कौन से स्टेट से आपने ये जो अपना डिग्री कंप्लीट किया वो आपको लिखना है। फिर डिस्ट्रिक्ट, कौन से डिस्ट्रिक्ट से आपने अपना ये जो डिग्री है वो कंप्लीट किया वो district. Name of college and university, जो यूनिवर्सिटी है आपका वो आपको यहाँ पे लिखना पड़ेगा, ठीक है। फिर डेट ऑफ पासिंग, मतलब आप कौन से डेट को पास हुए थे ये आपको यहाँ पे लिखना रहेगा। तो डेट ऑफ पासिंग आपके मार्कशीट, अ, में दिख जाएगा, जिस डेट पे आप पास हुए हो वो आपके मार्कशीट में दिख जाएगा। उसके लिए आपको मार्कशीट देखना पड़ेगा एक बार कि आप कौन से डेट में पास हुए हो। जिस डेट में पास हुए हो वो आपको यहाँ पे लिखना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद ये आपका हो गया। इसके बाद आपको क्या करना है, इसके बाद आपको इस पर ऐड करना है। ऐड कर देंगे। ऐड करने के बाद इसके बाद आप फिर नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो आपको इस तरीके का पेज दिखेगा जिसमें आपको फ़ोटो एंड सिग्नेचर पुट करने हैं, मतलब फ़ोटो एंड सिग्नेचर यहाँ पे आपको अपलोड करना रहेगा। फ़ोटो और सिग्नेचर का कुछ यहाँ पे स्पेसिफिकेशंस दिया हुआ है, जैसे कि क्या क्या दिया है। It should be recent colour passport size photograph with white background not older than 6 month, ठीक है। It should be of size 35 M M into forty five M M और three twenty into two forty pixels. It should be in J P G, J P G E G format. The size of photograph should be between तीस के बी टू सत्तर के बी। मतलब इस तरीके से आपको अपने फोटो का साइज है तीस के बी से सत्तर के बी के बीच होना चाहिए। फिर सिग्नेचर का भी स्पेसिफिकेशन दिया हुआ है कि उसका भी जो साइज़ है, size of the size of the file should be between तीस के बी तो सत्तर के बी। ये सब आपका और इसका भी ये जो है बॉक्स साइज 50 एम एम इंटू twenty M M दिया हुआ है। तो यहाँ पे फोटो और सिग्नेचर अपलोड करने से पहले आप ये इंस्ट्रक्शन ध्यान से पढ़ लीजिएगा, उसके बाद ही फोटो और सिग्नेचर यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं, वरना अदरवाइज रिजेक्शन भी हो सकता है।
तो जैसे कि यहाँ पे सिग्नेचर इस तरीके से दिया हुआ है 140 पिक्स एंड 60 पिक्स, वैसे यहाँ पे फोटोग्राफ का 320 पिक्स एंड टू 240 पिक्सल। अगर सैंपल आप देखना चाहें तो सैंपल दिया हुआ है, जैसे कि इस टाइप के फ़ोटोज़ जो है अगर आप अपलोड करते हैं तो वो कैंसिल होने के चांसेस ज़्यादा है, रिजेक्ट हो जाएंगे। इसलिए ये जो ग्रीन टिक दिया हुआ है ये आपका सही फोटोग्राफ्स है। तो इसी तरीके से आपको फोटोग्राफ्स अपलोड करने हैं। ठीक है, तो इसके आगे अपन को फ़ोटो एंड सिग्नेचर अपलोड करने हैं। इसके स्पेसिफिकेशंस मैं बता चुका हूँ, है ना। तो आपका साइज़ जो है तीस के बी से सत्तर के बी के बीच होना चाहिए। तो फोटो जैसे कि मैं यहाँ पे अपलोड किया है, है ना, मैंने तीस एक फ़ोटो अपलोड किया, अपना सिग्नेचर अपलोड किया, तीस के बी से सत्तर के बी के बीच होना चाहिए फ़ोटो एंड सिग्नेचर का जो साइज़ है। ठीक है, तो आपको ध्यान देना है कि साइज़ तीस के बी और सत्तर के बी के बीच होना चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए और तीस से कम नहीं होना चाहिए और सत्तर से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। ठीक है, तो जैसे कि मैंने फ़ोटो अपना सिग्नेचर यहाँ पे अपलोड कर दिया है, उसके बाद फिर आपको सेव पे क्लिक करना है। यहाँ पे profile photo and signature updated successfully मेरा हो गया है। इसके बाद हम नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, इसके बाद आगे बढ़ेंगे। फिर यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ है, क्या लिखा हुआ है आपका एलिजिबल पोस्ट। एलिजिबल पोस्ट मुझे यहाँ पे दिया हुआ है अकॉर्डिंग टू मेरा जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है उसके अकॉर्डिंग मुझे यहाँ पे ऑर्डर ऑफ प्रेफरेंस यहाँ पे सेलेक्ट करने हैं कि मैं कौन से पोस्ट के लिए पहले अप्लाई करना चाहता हूँ। यहाँ पे जैसे कि यहाँ पे मुझे इतने सारे पोस्ट के लिए मैं एलिजिबल हूँ, जैसे कि junior engineering civil PV bridge, फिर S C C R junior engineering civil PV bridge. तो मुझे यहाँ पे छः टोक ऑप्शंस दिख रहे हैं जिसके लिए मैं अप्लाई कर सकता हूँ, मतलब मैं इस छः पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकता हूँ। अब ऑर्डर ऑफ प्रेफरेंस आपको देना है कि आप कौन से पोस्ट में पहले अप्लाई करना चाहते हैं, मतलब आपका प्रेफरेंस क्या होना चाहिए। जैसे कि मैंने यहाँ पे पीवे ब्रिज को पहले ऑप्शन में देना अगर मैं चाहता हूँ तो मैं इस प्लस प्लस पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे ऑर्डर ऑफ प्रेफरेंस में पहले नंबर पे आ जाएगा। फिर मैं अगर S C C R junior engineer को सेकंड ऑप्शन मानता हूँ तो मुझे इसे प्लस पे क्लिक करूँगा तो ये सेकंड प्रेफरेंस में आ जाएगा। वैसे ही आप अपना प्रेफरेंस अकॉर्डिंग टू आपके हिसाब से आप अपना प्रेफरेंस सेलेक्ट कर सकते हैं। सारे के सारे पोस्ट को आप प्रेफरेंस दे सकते हैं, आप जिसको भी चाहें। तो जितना यहाँ पे आपको पोस्ट दिखेगा उसको आपको प्रेफरेंस देना है ऑर्डर ऑफ प्रेफरेंस की। पहले मैं इसको प्रेफरेंस दे रहा हूँ, फिर सेकंड इसको, थर्ड इसको, फोर्थ इसको, फिफ्थ इसको, सिक्स इसको, है ना। तो फिर हमने ऑर्डर ऑफ प्रेफरेंस ऐसा मैंने यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया। फिर इसके बाद मुझे क्या करना है, इसके बाद मुझे करना है I have exercised and checked my order of post preference for the post I am interested to apply. ठीक है, तो इसको आपको क्लिक कर देना है। फिर इसको अगर जैसे ही आप क्लिक करेंगे उसके बाद सेलेक्ट एग्जाम ग्रुप आएगा। तो सेलेक्ट एग्जाम ग्रुप में आप जाएंगे तो आपको यहाँ पे दिखेगा सिविल एंड अलाइड इंजीनियरिंग, क्योंकि मैं सिविल इंजीनियरिंग हूँ, है ना। तो ये आपको मुझे दिख गया। I understand agree में क्लिक करेंगे तो ये हो गया आपका सेलेक्ट एग्जाम ग्रुप। जो भी आपका एग्जाम ग्रुप रहेगा वो आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना रहेगा अकॉर्डिंग टू आपकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। फिर उसके बाद यहाँ पे आपको इसको डिक्लेरेशन को क्लिक करना है। फिर प्लेस, आप कौन से प्लेस, प्लेस आपको यहाँ पे लिखना रहेगा।
फिर उसके बाद आपको प्लेस लिख दिए, फिर इसके बाद सेव करना है आपको। आपका सिग्नेचर तो ऑलरेडी वहाँ पे आपने डाला हुआ है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें करने के बाद आपको क्या करना है, सेव करना है। तो आप यहाँ पे सेव कर देंगे। सेव करने के बाद आपको प्रीव्यू एप्लीकेशन में जाना है। प्रीव्यू एप्लीकेशन पे जाएंगे तो आपका एप्लीकेशन इस तरीके से दिखेगा। जो आपने फिल किया एप्लीकेशन वो वहाँ पे इस तरीके का आपको दिखेगा। जो जो आपने फिल किया हुआ है सब यहाँ पे आपके सामने आ जाएगा कि आपका present address, permanent address, name क्या है, जो भी आपने फिल किया हुआ है आपका डेटा जो यहाँ पे आपको शो करेगा, ठीक है। जैसे आपका एसेंशियल एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या है, टेंथ क्या है, उसके बाद अपने, उसके बाद टेंथ के बाद आपका जो डिग्री है वो क्या कौन सी है, ये सब आपको यहाँ पे दिख जाएगा। फिर उसके बाद आप कौन से कैटेगरी से हैं, जितने भी चीज़ें आपने फिल की है वो आपको सब यहाँ पे दिख जाएगा। अब आपको क्या करना है, I have rechecked recheck the above details and found correct. अगर आप चाहें तो जैसे कि आपको लगता है कि नहीं मैंने कुछ डेटा गलत डाला हुआ है, मेरे से कुछ मिस्टेक हुई हुई है, तो यहाँ पे एडिट का ऑप्शन है, आप एडिट पे जाके उस डेटा को चेंज कर सकते हैं। जैसे आपने अपना एजुकेशन क्वालिफिकेशन कुछ गलत डाल दिया, कुछ भी चीज़ आपसे मिस्टेक हुई हो, आप एडिट कर सकते हैं, ठीक है। और अगर आपको लगता है कि नहीं मेरा डिटेल्स सही है तो आप इस पर क्लिक करेंगे, I have rechecked the above details and found correct, और उसके बाद सबमिट कर देंगे। सबमिट करेंगे तो फिर इस तरीके का कुछ ऑप्शन आएगा, applicant will not be able to make any corrections in the online application after submission. इसका मतलब है कि अगर आप ऑनलाइन एप्लीकेशन सबमिट करते हैं तो आप करेक्शन नहीं कर पाएंगे, लेकिन जब करेक्शन का विंडो ओपन होगा 30 अगस्त से 8 सितंबर तक, तो फिर उस डेट पे आप करेक्शंस आप कर सकते हैं, ठीक है। तो फिर यहाँ पे या उसको मैं कर देता हूँ सबमिट, ये हो गया सबमिट। अब उसके बाद यहाँ पे मुझे पेमेंट का ऑप्शन दिख रहा है। अब मुझे यहाँ पे पेमेंट का ऑप्शन दिख रहा है, तो पेमेंट डिटेल्स जो कि मुझे डालना रहेगा, आपके कैटेगरी वाइज पेमेंट रहेगा। जनरल कैटेगरी का 500 है तो मुझे 500 पे करना पड़ेगा। अब यहाँ पे आपका जो पेमेंट डिटेल्स है वो इस तरीके से आप कर सकते हैं। दो ऑप्शन दिया है, पे with S B I E pay या फिर पे विद सी एस सी वॉलेट। आप दो ऑप्शन में से कोई भी चूज़ कर सकते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पे पे with S B I E pay select कर लिया, ठीक है। फिर इसके बाद आपको I agree with terms and conditions में क्लिक करके प्रोसीड कर देना है। जैसे ही आप प्रोसीड करेंगे आपको इस तरीके का पेज ओपन होगा। यहाँ पे आप डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड से पे कर सकते हैं, इंटरनेट बैंकिंग से पे कर सकते हैं, या फिर यूपीआई, पेटीएम, फ़ोनपे, गूगल पे या जो व्हाट्सअप जो यूपीआई होता है वो सबसे आप पे कर सकते हैं। जो ऑप्शन आपको सही लगता है आप उससे कर सकते हैं। जैसे कि यूपीआई से करना चाहें तो आप यहाँ पे इंटर यूपीआई डाल सकते हैं या फिर यूपीआई क्यूआर कोड यहाँ पे मांग सकते हैं, ठीक है। तो उससे भी आपका पेमेंट हो जाएगा। जैसे ही आप यूपीआई क्यूआर कोड डालते हैं और पे नाउ पे करेंगे या फिर इंटर यूपीआई आईडी, दो ऑप्शन दिया हुआ है, तो मैं इंटर जैसे आपका यूपीआई आईडी वैलिडेट हो जाएगा, आपको वैलिडेट पे ऑप्शन में क्लिक करना रहेगा। जैसे वैलिडेट ऑप्शन में क्लिक कर दिया, उसके बाद आपको पे नाउ पे क्लिक करना है, है ना। पे नाउ पे आप क्लिक करेंगे तो आपका जो यूपीआई आईडी नंबर आपने दिया होगा इस पर एक पेमेंट का ऑप्शन आएगा, आपको वो पे कर देना है। आपका जो पेमेंट है वो four minute thirty four second में हो जाना चाहिए, है ना। तो जैसे ही आप पेमेंट करेंगे आपका पेमेंट सक्सेसफुल हो जाएगा। तो फिर आपका विंडो जो है इस टाइप का ओपन होगा, जिसमें आपको दिखाएगा कि पेमेंट रिसिप्ट सक्सेसफुल, मतलब आपने पेमेंट कर दिया है, आपने पाँच सौ रुपये का मैंने कर दिया है यहाँ पे। तो ये आपका पेमेंट यहाँ पे सक्सेसफुल हो चुका है। पेमेंट सक्सेसफुल हो गया मतलब कि आपका फॉर्म जो है फिल हो चुका है। आप यहाँ से आप प्रिंट कर सकते हैं, बेक कर सकते हैं, चाहे तो आप प्रिंट करके आप इसको रख सकते हैं ताकि आपको फ्यूचर में काम आ जाए, है ना, कभी कुछ हो गया तो, या तो फिर आप बैक में भी जा, जा सकते हैं। जैसे आप बैक जाएंगे तो आपको आपका एप्लीकेशन हिस्ट्री दिख जाएगा कि आपने कौन से पोस्ट के लिए अप्लाई किया हुआ है और एप्लीकेशन स्टेटस और पेमेंट स्टेटस क्या है, पेमेंट स्टेटस क्या है, पेमेंट कंप्लीटेड है, payment pay now, verify pay now, ये सब ऑप्शंस आपको दिखेंगे। ये कहाँ दिखेंगे, एप्लीकेशन हिस्ट्री पे दिखेंगे। ऑनलाइन एप्लीकेशन ये था जो आपने ऑनलाइन एप्लीकेशन भर दिया है। अब एप्लीकेशन हिस्ट्री में आपको पेमेंट पे देखना है, इंपॉर्टेंट है कि पेमेंट अगर कंप्लीटेड है मतलब आपका जो एप्लीकेशन है वो सबमिट हो चुका है। आप चाहे तो अपना जो एप्लीकेशन है उसको व्यू एप्लीकेशन में जाके, व्यू एप्लीकेशन में जाके आप व्यू भी कर सकते हैं, इसको आप डाउनलोड भी कर सकते हैं। इसको चाहे तो आप यहाँ से प्रिंट का ऑप्शन भी आपके पास, आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड भी कर सकते हैं ताकि आपको फ्यूचर में काम आ सके। तो आप इसको डाउनलोड करके अपने पास रख लीजिएगा एक ठोक। तो यहाँ से आप प्रिंट करें, प्रिंट एप्लीकेशन में जाएंगे तो ये जो है आपको प्रिंट भी हो जाएगा। हमने कर लिया। अब इसके बाद, इसके बाद आप फिर से एप्लीकेशन हिस्ट्री पे जा सकते हैं और जो भी आपको डाउट रहेगा और अगर कुछ करेक्शंस आपके हो रहे हैं तो आप तीस तारीख के बाद ही जो करेक्शन विंडो ओपन होगा तभी आप करेक्शन कर सकते हैं। और अभी के लिए आप इसमें करेक्शन नहीं कर पाएंगे एक बार एप्लीकेशन सबमिट हो जाने के बाद। कई बार क्या होता है, आप पेमेंट करते हैं तो पैसा तो कट जाता है आपके अकाउंट से, बट यहाँ पे पेमेंट स्टेटस में कंप्लीटेड नहीं दिखाता है। तो उस कंडीशन में आपको क्या करना है, एक आध घंटा वेट करना है, वापस स्टेटस में आएंगे और फिर पे नाउ में जाके आप चेक करेंगे तो फिर वो आपको यहाँ पे दिखा देगा पेमेंट कंप्लीटेड, है ना। तो उसमें डरने वाली बात है नहीं। तो यहाँ पे हमने एक फॉर्म फिल करके कंप्लीट कर लिया है, सब कुछ रेडी है। तो आपको इसमें एक ही चीज़, उसका कुछ डाउट तो है नहीं, जो आपका फ़ोटो और सिग्नेचर इंपॉर्टेंट है। फ़ोटो का जो साइज़ है तीस के बी से तीस सत्तर के बी और सिग्नेचर भी तीस के बी से सत्तर के बी के बीच होना चाहिए, ठीक है। और कास्ट सर्टिफिकेट, जो सर्टिफिकेट्स होते हैं वो उसको भी आपको पीडीएफ फॉर्म में वहाँ पे सबमिट करना रहेगा if you are a reserved candidate. अगर आप रिजर्व्ड कैंडिडेट हैं, एस टी, एस सी या फिर ओ बी सी या फिर ई डब्ल्यू एस से बिलोंग करते हैं, तो आपको क्या करना है, उस कंडीशन में आपको जो सर्टिफिकेट है वो अपलोड करना रहेगा, ठीक है, पीडीएफ फॉर्म में अपलोड करना रहेगा। तो वो आपको सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए, अदरवाइज़ फिर आप रिजर्व्ड कैटेगरी से नहीं डाल पाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे मुझे लगता है कि सब कुछ कंप्लीट है और ऐसा कुछ डाउट तो नहीं आना चाहिए क्योंकि फॉर्म बहुत इजीली फिल हो जा रहा है, ठीक है। लेकिन कई बार क्या नेटवर्क इशू होता है तो कुछ फॉर्म्स जो हैं डिले हो जाती है, बट उसको वापस आप एक आध घंटे बाद करेंगे तो वो फॉर्म फिल हो जाता है, ठीक। तो यहाँ पे हमने स्टेप बाय स्टेप सारे फॉर्म्स फिल कर लिया है, ठीक है। तो आज के वीडियो में हम इतना ही रखते हैं, आगे और कुछ वीडियोस चाहिए होगा तो आप बताइएगा, हम आगे उसको भी करेंगे, ठीक है। Thank you so much.